ओम शांति। सुनते हैं आज अव्यक्त बाप दादा के ट्वेंटी अक्टूबर 69 के महावाक्य। आज की मुरली का सार है बिंदु और सिंधु की स्मृति से संपूर्णता। आज प्यारे बाबा ने आज की मुरली में विशेष कमियों को दूर करने के लिए क्या याद रखें। कमियां तो हम सब में हैं, लेकिन उसको दूर करने के लिए क्या याद रखें वो खास बताया। और फिर बाबा ने कहा रास्ता बड़ा सहज है, परंतु मुश्किल क्यों बन जाती, मुश्किलातें क्यों आती हैं, सहज को मुश्किल क्यों बना देते। और आज बाबा ने बड़ा सुंदर मैथमेटिक्स, बहुत ही अच्छा मैथमेटिक्स समझाया है। प्लस और माइनस, प्लस क्या करना है, माइनस क्या करना है। तो सुनते हैं आज के बाप दादा के महावाक्य। बिंदु और सिंधु की स्मृति से संपूर्णता, 20 अक्टूबर 69। आज किस संगठन में बाप दादा आए हैं? आज के संगठन को क्या कहेंगे? आज का संगठन है ज्ञान सूर्य और सितारों का। इस भट्टी में जो ग्रुप बाबा के सामने गया हुआ है, तो बाबा कह रहे हैं इस भट्टी में संपूर्णता का ठप्पा लगाकर निकलेंगे ना। फिर बाबा ने कहा हम्म, कमियों को दूर करने के लिए क्या बात याद रखेंगे जिससे संपूर्णता का पूरा ही छाप लगाकर जाएंगे। हम्म, तो बहुत सहज ते सहज यही बात याद रखना। अब बाबा बात बता रहे हैं कौन सी, ध्यान से सुनना कि मैं बिंदु हूं और बाप भी बिंदु है, लेकिन बिंदु के साथ साथ सिंधु है। तो बिंदु और सिंधु ये बाप और बच्चे का परिचय है। दो शब्द भी अगर याद रखो तो संपूर्णता सहज आ सकती है। बिंदु और सिंधु, मतलब बाबा को केवल बिंदु समझेंगे वो तो फिर हमारी तरह ही साधारण हो गया, लेकिन कैसे वो गुणों का सिंधु है वो सिंधु साथ में याद रखें। फिर बाबा ने कहा कि बिंदु और सिंधु ये दो शब्द याद रखें तो संपूर्णता सहज आ सकती है। एक की याद और एक रस अवस्था, एक की ही मत, एक के ही कर्तव्य में मददगार, अगर एक एक बात ही याद रखें तो बहुत ही अपने को आगे बढ़ा सकते हैं।
सिर्फ बिंदु और एक, एक बिंदु, मैं बिंदु, बाबा बिंदु, फिर एक मत, एक रस, एक अवस्था, ये बाबा ने एक के कर्तव्य में मददगार। तो बाबा ने कहा सिर्फ बिंदु और एक, उसके आगे विस्तार में जाने की दरकार नहीं है। विस्तार में जाना है तो सिर्फ सर्विस के प्रति। फिर बाबा ने कहा अपनी स्मृति, ए, हम मैं बिंदु, अब इसको जो भूलते हैं ना, अपनी विस्मृति के कारण यह सभी व्यर्थ बातें सहज को मुश्किल बना देती हैं। तो बाबा ने कहा स्मृति रहने से क्या होगा? जो लक्ष्य रख करके आए हो, स्मृति संपूर्ण, विस्मृति असंपूर्ण। विस्मृति है तो बहुत ही विघन ही विघन। कितना बाबा ने सुंदर बताया, खुद की विस्मृति माना विघन ही विघन, और स्मृति है तो सहज और संपूर्णता है। स्मृति को छोड़ेंगे ही नहीं तो विस्मृति कहां से आएगी? वैसे ही अगर स्मृति का सूर्य सदा कायम रखेंगे तो विस्मृति का अंधियारा आ नहीं सकता। यह अलौकिक ड्रिल जो जितनी करता है उतना ही तंदुरुस्त, अर्थात माया की व्याधि नहीं आती और शक्ति स्वरूप भी रहता है। तो अलौकिक ड्रिल, फिर फिर ऊपर नीचे, मैं निराकारी फिर साकारी, निराकारी साकारी। यह अलौकिक ड्रिल जो जितनी करता है उतनी तंदुरुस्त, अर्थात माया की व्याधि नहीं आती और शक्ति स्वरूप भी रहता है। फिर बाबा ने कहा अब तक कर्म बंधन, कहीं कर्म बंधन, ये कर्म बंधन, ये कर्म, अब तक कर्म बंधन, क्या अब तक भी कर्म बंधन की आवाज सुनते रहेंगे? जब ये पुराना शरीर छोड़ देंगे तब तक कर्म बंधन सुनते ही रहेंगे क्या? हम्म, आखिरी टाइम में भी कहीं क्या करूं मेरा ये बंधन, क्या करूं मेरा ये कर्म बंधन। अरे बाबा की सेवा के बंधन में अपने को बांधते जाओ, अपना आप ही कर्म बंधन खत्म हो जाएंगे। आप समान भी बनाना है, प्रजा भी बनाना है, नहीं तो प्रजा बगैर राज्य किस पर करेंगे? आप समान वारिस भी बनाने हैं और प्रजा भी बनाना है, तो प्रजा आपके बगैर किस पे राज करेंगे? बाबा ने कहा इसलिए दोनों ही सेवा करनी है। तो ऐसे समझें कि इतने सभी सितारे संपूर्ण बनकर ही जाएंगे।
कहाँ कहाँ हिसाब पूरा ना करने के कारण जहाँ प्लस करना है वहाँ माइनस कर लेते हैं। अब सुनिए बाप दादा का मैथमेटिक्स, जहाँ प्लस करना होता है वहाँ माइनस कर लेते और जहाँ माइनस करना है वहाँ प्लस कर लेते, इसलिए स्थिति डगमग होती है। हम्म। प्रवृत्ति में रहने के कारण जहाँ ना जोड़ना वहाँ भी जोड़ लेते और जहाँ काटना ना हो वहाँ भी काट लेते। यह छोटा सा हिसाब बड़ी समस्या का रूप हो जाता है। इसलिए यह भी पूरा पूरा सीखना है, प्रवृत्ति में रहते हुए भी क्या तोड़ना है और क्या जोड़ना है। हाँ, कई जगह उल्टा फार्मूला अपना लेते हैं ना, तो फिर बहुत समस्या खड़ी हो जाती। और जोड़ना भी है तो कहाँ तक और किस रूप में। फिर बाबा ने कहा जैसे बाप दादा, अब जब ये ग्रुप जा रहा था तो बाबा ने क्या कहा उनको छुट्टी देते हुए, जैसे बाप दादा सर्विस के निमित्त आते जाते हैं ना, तो आप सभी को भी सिर्फ सर्विस के अर्थ निमित्त जाना है और सर्विस की सफलता पा करके फिर सन्मुख आना है, जाना है फिर आना है। मतलब लौकिक घर को हमेशा अपना ऑफिस समझ के चलो। घर तो हमारा मधुबन है, सेवा स्थान वो, सेवा किया फिर जो है सेवा साथी बना के फिर बाबा के सामने सन्मुख आ जाना है। अव्यक्त वतन से वर्तमान समय बाप दादा हर बच्चे को कौन सा मंत्र देते हैं? बाबा को मंत्र देते कौन सा? Go soon come soon, go soon come soon. Service प्रति जाओ और साथी बन करके जल्दी आओ। ये अव्यक्त वतन का भी मंत्र है और मधुबन का भी मंत्र है। फिर जाओ, जब यहाँ गो सोन कम सोन होंगे तब बुद्धि द्वारा भी जल्दी होंगे। बुद्धि की ड्रिल भी गो सोन कम सोन है ना, जो झट से बाबा के पास गया आया, फिर फिर दिन भर ड्रिल करता रहता है ना, तो बाबा ने कहा वो फिर अंत में भी सफल हो जाएगा। बुद्धि की ड्रिल भी गोसुन कमसुन है ना, वह स्थिति तब होगी जब ये स्थूल ये मंत्र याद रखेंगे। फिर बाबा ने कहा हरेक के पुरुषार्थ में विशेष गुण जरूर होता है, उस गुण, उस गुण को देखना है। एक होता है गुण, गुण के साथ साथ फिर होता है गुणा, कहते हैं ना गुण लग गया। अगर गुण नहीं देखते हो तो गुणा लग जाता है। तो हरेक के गुण को देखना है तो गुणा जो लगता है वह खत्म हो जाएगा।
फिर बाबा ने कहा, आज इस ग्रुप के लिए बाबा ने कहा आज विशेष डबल टीका लगा रहे हैं। डबल टीका कौन सा है? एक तो निराकारी और दूसरा न्यारापन। हर एक यही सोचे कि हम ही नंबर वन हैं। अगर हर एक नंबर वन होंगे तो नंबर टू कौन आएंगे? बाप की क्लास में कभी भी नंबर नहीं निकल सकते। देखो बाबा ने कितनी अच्छी बात बताई, पिता के आगे बच्चे सब बराबर हैं, कोई नंबर टू नहीं। टीचर भी नंबर वन तो स्टूडेंट भी नंबर वन, टीचर भी सबको बराबर पढ़ाता है, तो एक एक नंबर वन। तो ऐसी क्लास का तो मधुबन में चित्र होना चाहिए। अच्छा, ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।